हेलो फ्रेंड्स, मैं शेफाली सक्सेना आज आपके लिए लेके आए हैं ये स्टफ्ड आलू की टिक्की, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल आलू की टिक्की। ये देखिए, है ना कितनी क्रिस्पी लग रही है ना, बिल्कुल माउथ वाटरिंग। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए मेरी आलू की टिक्की लग रही है किसी बाज़ार वाली आलू की टिक्की से कम नहीं ना। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिया है 6 से 7 उबले हुए आलू हैं, उसको मैंने अच्छे से मसल लिया है। और अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा ही सॉल्ट डालिएगा, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने स्टफिंग में भी सॉल्ट डालना है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से मैश किए हुए आलू होने चाहिए। चाहे तो आप इसको कद्दूकस से कस लीजिए या फिर इसको अच्छे से फोक से उसको मैश कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। ये इसको एक अच्छी बाइंड दे देगा, तो जब हम टिक्की को फ्राई करेंगे तो ये टूटेगी नहीं। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लगता है थोड़ा और चाहिए तो आप थोड़ा और भी डाल सकते हैं, लेकिन ये इतना सफिशिएंट रहेगा। अब मैं इसमें थोड़ी सी सीजनिंग के लिए नमक तो मैं डाल चुकी हूँ, अब मैं थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। ये मुझे अच्छी लगती है, ये आपके ऊपर डिपेंड है आप डालें या ना डालें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, इस तरीके से आपको मिक्स करना है, बिल्कुल मैश करना है, एक आटा जैसा आपको बनाना होगा इससे। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से, ताकि जब आलू बिल्कुल मैश हो जाता है ना तो वो टूटता नहीं है जब आप टिक्की बनाएंगे। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 चम्मच पनीर। ये मैंने घर में ही दूध फाड़ लिया था, तो ये मेरे पास पनीर है। और ये चना दाल है, ये मैंने एक विसल तक चना दाल इसको पकाया है मैंने। और इसको देखिए, ये हल्की सी मैश हो जाएगी जैसी आप अपने हाथ में लेंगे। अब मैं यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ मिला रही हूँ। ये आप बिल्कुल ऑप्शनल है, क्योंकि आपने ऑलरेडी आलू में भी ग्रीन चिलीज़ मिलाई है, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है कि आप इसमें मिलाएं कि नहीं मिलाएं। थोड़ा सा सॉल्ट डाला मैंने इसमें और थोड़ा रोस्टेड भुना जीरा डाला है। ये देखिए, अब मैं इसमें थोड़ा चाट मसाला मिलाती हूँ, थोड़ा चटपटा फ्लेवर देने के लिए, ताकि जब आप टिक्की को खाएंगे ना तो जब तोड़ेंगे बाहर से तो आपको सिर्फ सॉल्ट ही लगेगा, लेकिन जब अंदर खाएंगे ना तो एकदम चटपटा सा फील होगा। इसको भी अच्छे से ना मैश कर लीजिए, मिक्स हो जाए पनीर और चना दाल। ये देखिए, आप चाहें तो और भी स्टफिंग कर सकते हैं, किसी और दाल की स्टफिंग कर लीजिए। यहाँ मैंने चना दाल लिया है क्योंकि मार्केट में भी ना चना दाल की ही स्टफिंग मिलती है। आप चाहें तो मूंग दाल भी यूज़ कर सकते हैं। और पनीर के साथ आप थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। ये देखिए, मूंगफली डाल सकते हैं आप, बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। अब मैंने यहाँ पे ना थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ताकि ये जब टिक्की बनाएंगे ना तो हल्का सा उसमें बाइंड हो जाए ना, अलग अलग ना हो जब टिक्की बनाएं। ये देखिए, चलिए अब टिक्की बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा ज़्यादा आलू लिया है थोड़ी बड़ी टिक्की बनाने के लिए। ये देखिए, अब मैं इसमें थोड़ा सा इसकी फिलिंग मैं इसमें ऐड करूँगी और इसको अच्छे से इसको बंद कर लूँगी ताकि ये फटे ना। ये देखिए, चाहे तो मैंने यहाँ पे वैसे तो पानी का यूज़ किया है, आप चाहें तो इधर ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से मेरी टिक्की बन गई ना। ये कॉर्नफ्लोर का कमाल है, ये बिल्कुल अच्छे से बन जाएगी, बाइंड हो जाएगी और ये टूटेगी नहीं। ये देखिए, अब ये देखिए यहाँ पे मैंने ऑयल गरम किया है तवे पर। मार्केट में भी तवे पे करते हैं, डीप फ्राई नहीं होता है, वो हमेशा तवे पे ही फ्राई होता है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इतना तेल लिया है कि ये इस तरीके से फ्राई हो जाएं। ये देखिए, ये मेरी करीब 7 से 8 टिक्की बनी है और एक थोड़ा सा छोटा सा बचा था आलू का मिक्सचर, तो मैंने इतनी छोटी सी एक टिक्की बना ली है। ये देखिए, अब मैं एक एक करके यहाँ पे इसको फ्राई कर लूँगी। आप देख सकते हैं टिक्की की कंसिस्टेंसी कैसी है। ये इसीलिए ऐसी है कि जब आप आलू मैश करते हैं तो बिल्कुल अच्छे से मैश होना चाहिए आलू। इसीलिए मैंने कहा था कि आप कद्दूकस ज़रूर करें या फिर फोक से इसको अच्छे से मैश कर लें। ये देखिए, अब एक तरफ ये हो गया होगा तो अब मैं इसको पलट रही हूँ। एक तरफ ही गोल्डन ब्राउन होना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, हो गया ना एकदम क्रिस्पी सा। अब मैंने सारी टिक्कियाँ इसको पलट ली हैं और गोल्डन ब्राउन होने के लिए छोड़ दिया है। अब ये देखिए, गैस थोड़ी सी आप तेज़ आंच पे ही रखिए और इसको इस तरीके से आप प्रेस कर लीजिए। इससे क्या होगा कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी। इस प्रोसेस से आप कोई भी कटलेट हो, किसी भी तरीके की टिक्की होती है तो वो क्रिस्पी हो जाती है। तो ये देखिए, इस तरीके से प्रेस कीजिए।
अब ये देखिए, ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गई। अब मैं इसको अपनी प्लेट में सजाती हूँ। ये देखिए, एकदम लग रही है ना मार्केट जैसी, क्रिस्पी क्रिस्पी। ये देखिए, ये अच्छे से पक गई है, इसमें किसी भी तरीके का कच्चापन नहीं है, क्योंकि हमने इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाया है और इसको ऐसे फ्लैटन करके भी पकाया है। अब मैं क्या कर रही हूँ कि इस तरीके से फ्लैट कर रही हूँ अपने प्लेट में। और मेरे यहाँ पास यहाँ पे ना गुड़ और अमचूर की चटनी है, तो मैं यहाँ पे इसको ले रही हूँ। सौंठ आप बोल सकते हैं इसको, सौंठ। ये देखिए, गुड़ से बनाई हुई सौंठ है ये मेरी। और ये मेरी हरे धनिया की चटनी है, नॉर्मल जो हरा धनिया होता है उसमें थोड़ा सा दही डाल के मैंने चटनी तैयार करी है। ये मेरी और भी वीडियोस में आप देख सकते हैं, मैंने इसकी अलग वीडियो बनाई थी। और अब मैं यहाँ पे थोड़ा प्याज ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है कि आप अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज नहीं डालिए। ये देखिए, थोड़ा सा भुना जीरा और ये रेडी है। ये देखिए, लग रही है ना मार्केट वाली से कम नहीं लग रही ना। ये देखिए, बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर का जो स्टफिंग है ना, ये उसके साथ बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट है। ये देखिए, अब मैं इसको काट के दिखाती हूँ। ये वैसे ही कट रही है जैसे मार्केट में होती है ना, थोड़ी सी चूई और थोड़ी सी क्रिस्पी और बिल्कुल फ्लेवरफुल, बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए, ये स्टफिंग के साथ बहुत अच्छी लग रही है। मुझे तो अभी भी मुंह में पानी आना शुरू हो चुका है। ये देखिए, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट और शेयर करना ना भूलें। Thank you.